हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? 26 अगस्त 2020 तो नीति आयोग ने यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स जो है 2020 उसका रिपोर्ट जारी किया है। तो यहाँ पे बोला गया है कि गुजरात ने ओवरऑल रैंकिंग में टॉप रैंकिंग जो है ये हासिल किया है। तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग, यहाँ पे डिस्कस करेंगे एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स एक्चुअली में होती क्या है, यहाँ पे ये जो है एक्सपोर्ट को बेनिफिशियल करने के लिए कैसे एज ए बेंचमार्क के हिसाब से यहाँ पे काम करेगी। यहाँ पे अलग-अलग जो एक्सपोर्ट पैरामीटर्स के ऊपर यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो पैरामीटर्स के हिसाब से एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स को यहाँ पे डिजाइन किए गए हैं, कौन सी कौन सी चैलेंजेस है भारत की एक्सपोर्ट के लिए, इंडिया की एक्सपोर्ट को भी थोड़ा सा यहाँ पे एनालाइज करेंगे, और यहाँ पे गवर्नमेंट ने कैसी इनिशिएटिव्स लिए हैं एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए। तो very very important video from Indian economy point of view के हिसाब से, तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। 26 अगस्त 2020 को नीति आयोग ने इंस्टीट्यूट ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस के साथ यहाँ पे पार्टनरशिप करके एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 को रिलीज किया है। तो ये नाम से ही पता लगता है कि एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स यानी कि यहाँ पे अलग-अलग भारत के स्टेट्स हो या फिर यूनियन टेरिटरीज, उनके यहाँ पे परफॉर्मेंस देखे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे ओवरऑल जो अलग-अलग कैटेगरी है उनमें ओवरऑल परफॉर्मिंग के हिसाब से अगर देखा जाए in the category of coastal state, तो कोस्टल स्टेट में यहाँ पे देखिए कि ज्यादातर जो एक्सपोर्ट होती है सी के हिसाब से होती है। तो जो भी स्टेट सी के साथ कनेक्टिंग होती है उन लोग को डेफिनेटली यहाँ पे एक एडवांटेज होती है पोर्ट्स डेवलप करने के लिए। लेकिन हर स्टेट्स में जो है पोर्ट्स को डेवलप करने के लिए भी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी रखा गया है कि कोस्टल एरिया के अलग-अलग स्टेट्स है, यहाँ पे लैंडलॉक स्टेट्स होती है, यहाँ पे हिमालयन स्टेट्स अलग होती है यहाँ पे, because Himalayan states से अगर बात करेंगे हम लॉजिस्टिक का भी बहुत ही बड़ा इफेक्ट होता है यहाँ पे। तो सभी के हिसाब से यहाँ पे कैटेगरीज कैटेगराइज किया गया है। तो गुजरात को यहाँ पे टॉप परफॉर्मिंग स्टेट का अवार्ड मिला है। तो देखिए यहाँ पे ईपीआई जो है यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, ये एक डेटा ड्रिवन एफर्ट है ताकि जो एक्सपोर्ट को प्रमोशन करने के लिए जो क्रूशियल एरियाज है उसको आइडेंटिफाई करके उसको डेवलप किया जा सके। तो यहाँ पे ये कैसे करेगी, जो स्टेट गवर्नमेंट्स है तो स्टेट गवर्नमेंट्स को एक बेंचमार्क दिखाएगी कि देखिए कि ये स्टेट जो है इस हिसाब से डेवलप कर रही है।
बाकी स्टेट्स भी जो है उसके हिसाब से अपग्रेड करने की कोशिश करेगी और यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए जो है गवर्नमेंट अलग अलग यहाँ पे पॉलिसीज को डिजाइन कर सकती है। तो थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं जो की पॉइंट्स। तो एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो चैलेंजेस है और अपॉर्चुनिटीज है उसको आइडेंटिफाई करना, देन यहाँ पे जो गवर्नमेंट पॉलिसीज है उनको इफेक्टिवली इंप्लीमेंट करना, ताकि एक्सपोर्ट की यहाँ पे जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है या फिर एक्सपोर्ट की ओवरऑल जो यहाँ पे रेट है उसको आगे बढ़ना, उसको डेवलप करना। तो यहाँ पे ईपीआई को जब कैलकुलेट किया जाता है तो चार मेन पैरामीटर्स को ध्यान में रखा जाता है। एक तो होती है यहाँ पे पॉलिसी, कॉम्प्रिहेंसिव ट्रेड पॉलिसी यहाँ पे ध्यान दिया जाता है अलग अलग स्टेट्स के, ताकि एक स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन के हिसाब से एक्सपोर्ट या इंपोर्ट हो सके। यहाँ पे अलग अलग स्टेट्स के देखा जाता है यहाँ पे बिजनेस इकोसिस्टम, तो यहाँ पे इफिशिएंट बिजनेस इकोसिस्टम को ध्यान में देखा जाता है ताकि एक स्टेट्स जो है यहाँ पे किस तरीके से, चाहे वो विदेश से हो या अलग अलग जगह से हो, यहाँ पे एक्सपोर्ट को यहाँ पे जो है अट्रैक्ट कर सके, और उसके लिए डेफिनेटली यहाँ पे एक इंफ्रास्ट्रक्चर होना बहुत जरूरी है। तो सब कुछ यहाँ पे देखा जाता है ताकि स्टार्टअप्स जो है स्टार्टअप्स यहाँ पे इनिशिएट कर सके। दूसरा तीसरा यहाँ पे देखा जाता है जो एक्सपोर्ट इकोसिस्टम है, ताकि यहाँ पे जो बिजनेस एनवायरनमेंट है उसको एक्सेस किया जा सके जो एक्सपोर्ट से रिलेटेडली स्पेसिफिक है। यहाँ पे एक्सपोर्ट परफॉर्मेंस चौथा पैरामीटर है यहाँ पे, ताकि यहाँ पे जो है जो आउटपुट को यहाँ पे एनालाइज किया सके स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज का। तो इसके अलावा भी 11 अलग अलग जो है सब पैरामीटर्स भी देखा जाता है, लेकिन ये मेन फोर पैरामीटर्स है यहाँ पे। तो अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे यहाँ पे जो परफॉर्मेंस के हिसाब से, तो ये परफॉर्मेंस होना चाहिए यहाँ पे। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो गुजरात ने यहाँ पे ओवरऑल जो है 2020 का ईपीआई में टॉप रैंकिंग हासिल किया है। उसके बाद Maharashtra and Tamil Nadu. Landlocked states already जैसे कि कहा कि लैंडलॉक स्टेट्स को जो है यहाँ पे कोस्टल स्टेट्स का साथ डिपेंडेंट होना पड़ता है। मान लीजिए कि भी राजस्थान से अगर मिडिल ईस्ट में कुछ अगर सामान जो है एक्सपोर्ट करना है तो राजस्थान को यहाँ पे थ्रू गुजरात, पास में तो गुजरात ही आएगा कि और या फिर महाराष्ट्र से जो है यहाँ पे डिपेंड होना पड़ेगा। तो राजस्थान के लिए भी यहाँ पे जो है कि एक कैटेगरी होनी चाहिए लैंड लॉक कैटेगरी। तो यहाँ पे राजस्थान ने लैंड लॉक कैटेगरी में टॉप रैंकिंग हासिल किया है, followed by Telangana and Haryana. Then अगर बात करेंगे यहाँ पे हिमालयन स्टेट्स की, बिकॉज यहाँ पे लॉजिस्टिक का भी बहुत बड़ा इफेक्ट होता है, तो उत्तराखंड ने यहाँ पे टॉप किया है followed by Tripura and Himachal Pradesh. क्योंकि अगर बात करेंगे त्रिपुरा की जो एक्सपोर्ट है काफी किया जाता है टू बांग्लादेश, या बांग्लादेश से भी यहाँ पे काफी ट्रेड त्रिपुरा तक होती रहती है। यूनियन टेरिटरीज में बात करेंगे तो दिल्ली की परफॉर्मेंस सबसे अच्छी थी। तो थोड़ा सा यहाँ पे इंडिया की जो एक्सपोर्ट पे ध्यान देते हैं तो देखिए इंडिया अगर देखें यहाँ पे 2016-17 के जो फाइनेंशियल ईयर में लगभग यूएसडी 275.9 बिलियन की जो है इंडिया ने एक्सपोर्ट की थी, और 2019-20 का फाइनेंशियल ईयर आते आते ये जो है 331 बिलियन तक हो गई थी। लेकिन ये फिर भी जो है अगर हम लोग बात करेंगे पर कैपिटा जो एक्सपोर्ट, यानी कि हर जितने पॉपुलेशन है उसके हिसाब से अगर यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो इंडिया की पर कैपिटा जो एक्सपोर्ट है बहुत ही कम है in comparison to China, South Korea या यूएसए। तो इंडिया को उसके हिसाब से भी यहाँ पे सोचना पड़ेगा कैसे इसको बढ़ाया जाए, क्योंकि हम लोग को लगेगा कि हम लोग काफी कर रहे हैं लेकिन पर कैपिटा के हिसाब से बहुत ही नीचे है हम। और दूसरी बात है यहाँ कि कोविड नाइनटीन की वजह से अप्रैल 2020 में जो है एक्सपोर्ट जो है लगभग 60% तक जो है यहाँ पे कम हो गई थी। काफी सारे यहाँ पे चैलेंजेस है। चैलेंजेस बात करेंगे यहाँ पे इंट्रा और इंटर रीजनल डिस्पेरिटीज, यानी कि एक स्टेट में अलग-अलग यहाँ पे पार्टीज होती है जो यहाँ पे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उन लोग की प्राइवेट यहाँ पे जो है पर्सनल बेनिफिट्स के लिए, ये एक होती है इंट्रा। दूसरी होती है एक स्टेट और दूसरे स्टेट के बीच में यहाँ पे होती है, ये एक प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे प्रॉब्लम्स को यहाँ पे कम करनी पड़ेगी। यहाँ पे ट्रेड की जो सपोर्ट है या फिर ग्रोथ ओरिएंटेशन जो है यहाँ पे अलग-अलग स्टेट्स को यहाँ पे बढ़ानी पड़ेगी। अगर देखा जाए 70% भारत की जो एक्सपोर्ट है ज्यादातर यहाँ पे महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना यहाँ से ही की जाती है, लेकिन बाकी सारे स्टेट्स की कुछ भी यहाँ पे कंट्रीब्यूशन भी नहीं है, क्योंकि इंडिया के पास जितनी पोटेंशियल है अगर उसको यूज किया जाए तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत काम में आने वाली है। तीसरा पॉइंट है यहाँ पे port research and development infrastructure. तो देखिए यहाँ पे पोर्ट के यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में ही हो, ज्यादातर पोर्ट जो है भारत के वेस्टर्न पार्ट में दिखेंगे, यहाँ पे ईस्टर्न पार्ट में कंपेरेटिवली कम है, अगर भले ही यहाँ पे सी के साथ कनेक्टिंग भी है, लेकिन उसको भी यहाँ पे डेवलपमेंट करनी पड़ेगी। यहाँ पे रिसर्च यहाँ पे करनी पड़ेगी कैसे इसको आगे बढ़ाया जाए ताकि यूनिक और कॉम्प्लेक्स जो चीज होती है अलग-अलग रीजन में उसको भी यहाँ पे जो है एक्सपोर्ट किया जा सके। तो देखिए गवर्नमेंट ने यहाँ पे जो अलग-अलग इनिशिएटिव्स भी लिए हैं जो एक्सपोर्ट को यहाँ पे बढ़ाने के लिए, तो 2017 में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो 2015 से लेके 20 तक जो है स्टार्ट किए गए थे, तो उसका एक मिड टर्म रिव्यू जो है ये किया गया था ताकि यहाँ पे पॉलिसी का जो इंटरवेंशन हो उसको किया जा सके और जो एक्सपोर्ट को यहाँ पे बूस्ट किया जा सके। तो एक्सपोर्ट जो है बहुत ही मंथर स्पीड से जो है यहाँ पे आगे बढ़ रही है, तो इसको भी आगे बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पे लॉजिस्टिक डिवीजन जो एक क्रिएट किया गया था डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स में, ताकि यहाँ पे इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट लॉजिस्टिक सेक्टर में यहाँ पे बढ़ाया जा सके, ताकि जो ट्रांसपोर्टेशन है, मान लीजिए अगर उत्तर प्रदेश से भी कभी अगर यहाँ पे एक्सपोर्ट करना हो तो लॉजिस्टिक का यहाँ पे जो है खर्चा यहाँ पे ज्यादा कम होना पड़ेगा, ताकि यहाँ पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि लॉजिस्टिक में ही ज्यादा यहाँ पे पैसा जा रहा है। नहीं तो क्या हो रहा है कि यहाँ पे क्योंकि एक्सपोर्ट में देखिए अलग-अलग जो लैंडलॉक स्टेट्स है उन लोग को अगर यहाँ पे कोस्टल स्टेट्स के साथ डिपेंडेंट होना पड़ता है तो लॉजिस्टिक एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करता है। तो इसका भी यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर या ओवरऑल यहाँ पे लॉजिस्टिक जो है देखना पड़ेगा यहाँ पे। देन यहाँ पे अगर बात करेंगे ट्रेड इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपोर्ट स्कीम, जिसको टाइज भी बोल जाता है, ये 2017 में लॉन्च किया गया था ताकि एग्जिस्टिंग जो एक्सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर गैप को यहाँ पे कम किया जा सके। एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी स्टार्ट किया गया था ताकि माइक्रो लेवल पे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को जो एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे बूस्ट मिल सके।
Transport and marketing assistance scheme जो है इंट्रोड्यूस किया गया था ताकि स्पेसिफाइड एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स जो है उसको यहाँ पे ट्रांसपोर्ट किया जा सके। तो देखिए एक चीज है कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के हिसाब से भारत ने कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट स्टेप्स लिए हैं कि यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा भारत खुद से ही यहाँ पे जो है प्रोडक्शन करेगी, यहाँ पे एक्सपोर्ट को भी बढ़ाने का यहाँ पे बात किया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए एक प्रॉपर पॉलिसी, प्रॉपर यहाँ पे फ्रेमवर्क होना चाहिए। यहाँ पे स्टेक होल्डर्स का यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल होती है, लॉजिस्टिक्स की यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल होती है, आर एन डी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। सब कुछ प्लानिंग करके यहाँ पे आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अभी भी अगर देखेंगे हम लोग जो है ग्रोथ तो कर रहे हैं लेकिन यह बहुत ही स्लो ग्रोथ है in comparison to the other countries. China की जो अगर बात करेंगे ग्रोथ ये बहुत ही फास्टर तरीके से हो रही है, तो वहां से भी हम सीख सकते हैं कैसे उन लोगों ने यहाँ पे डेवलप किया है। तो काफी सारे पॉइंट्स है जिसमें इंडिया डेवलप कर सकती है, क्योंकि इंडिया के पास यहाँ पे अगर बात करेंगे पॉपुलेशन हो, उसके प्रोडक्शन का बहुत ही ह्यूज पोटेंशियल है, तो उसको अचीव करके यहाँ पे काम में करनी चाहिए। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding export preparedness index जो नीति आयोग ने रिलीज किया है। तो आशा करते हैं यहाँ पे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। तो देखिए यहाँ पे चाहे वो प्रीलिम्स में हो, आपको यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, मेंस में आपकी यहाँ पे जो है जजमेंट को पूछा जाएगा, आपको एनालाइज करने को पूछा जाएगा एक आ, अलग तरीके से। तो यहाँ पे कंप्लीट जो है आपको इस सब्जेक्ट के इस टॉपिक के ऊपर नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो कोशिश किया है मैंने ताकि यहाँ पे कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर सकूं, ताकि अगर ऐसे ही क्वेश्चंस अगर आपको पूछा जाए तो आप लोग उसको रेसिप्रोकेट कर सके। आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।